ध्यान देने योग्य जरूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर जरूर सुने। नंबर एक, गर्मियों के अंदर नीम गर्म पानी पी लिया करो क्योंकि इससे कोई बीमारी पास नहीं आएगी। नंबर दो, पराठे के साथ आम का अचार खाने से भूख अच्छी लगती है। नंबर तीन, प्याज काट कर अगले दिन के लिए इस्तेमाल करने के लिए ना रखें, इससे पेट की बीमारी हो सकती है। नंबर चार, दाल बनाते समय उसमें एक चुटकी हींग डालने से उसकी पाचक क्षमता बढ़ती है। नंबर पाँच, जिन लोगों को अचानक बुखार आ जाता है उसको मेथी का पानी पिलाने से आराम मिलता है। नंबर छः, चेहरे पर नारियल तेल मल लेने से चेहरे के दाने खत्म हो जाते हैं और मच्छर भी नहीं काटते हैं। नंबर सात, खाने के फ़ौरन बाद सो जाने से कान जल्दी बहरे हो सकते हैं। नंबर आठ, सफ़ेद चने शुगर को कम करने में बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। नंबर नौ, प्रतिदिन पूजन के समय एक तांबे के लोटे में पानी भरकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर पूजा स्थल पर रखें। वह पूजन उपरांत जल के छींटे पूरे घर में लगाएँ, इससे सुख शांति बनी रहती है। नंबर दस, सोमवार के दिन शिव जी की पूजा और व्रत का विशेष महत्व होता है। यदि आप व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो पूजा जरूर करें, इससे आपके हर काम सिद्ध होंगे। नंबर ग्यारह, दाल के स्वाद को थोड़ा सा बदलने के लिए उसमें जीरा, राई, प्याज और करी पत्ते का तड़का लगा दें, स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। नंबर बारह, उपमा बनाते समय एक कप सूजी में लगभग एक चौथाई दही पानी के साथ डालते समय मिला दें, उपमा स्वादिष्ट बनेगा। नंबर तेरह, हरी चटनी को आइस क्यूब ट्रे में जमा कर स्टोर करके इससे वह ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहेगी और जब खाने को आधा घंटा पहले फ्रीजर से तुरंत ज़रूरत के हिसाब से बाहर निकाल कर इस्तेमाल करें। नंबर चौदह, पानी में अगर नमक मिलाकर पोछा लगाने से फर्श जीवाणु मुक्त होता है। नंबर पंद्रह, चींटियाँ जहाँ से आ रही हैं वहाँ पर थोड़ा सा कपड़े धोने वाला साबुन लगा दें, चींटियाँ भाग जाएंगी। नंबर सोलह, पीतल और तांबे के बर्तनों को अमचूर पाउडर से साफ करें, कम मेहनत में तुरंत चमक उठेंगे। नंबर सत्रह, हरी मिर्च काटने के बाद इमली के पानी से हाथ धो लेने से हाथ में जलन नहीं होगी। नंबर अट्ठारह, कभी भी अपने घर पर खीर बनाने से पहले चावल को मिक्सर में थोड़ा सा दरदरा पीस लें। दरदरा पीसे चावल से बनी खीर बहुत स्वादिष्ट होती है। नंबर उन्नीस, बाजरे या ज्वार में गर्म पानी डालकर आटा गूंदें, इससे रोटियां नरम बनेंगी। नंबर बीस, अदरक लहसुन को ग्राइंड करते समय उसमें थोड़ा सा तेल व नमक डाल दें और फिर स्टोर करें, इससे वह लंबे समय तक खराब नहीं होगी।
नंबर इक्कीस, पोहा खिला खिला बने इसके लिए पोहे को धोने और भिगोने के बाद पानी निकालकर प्लेट में फैला लीजिए। इसमें नींबू कर, नींबू डालकर मिला लीजिए, इससे पोहे खिले खिले बनेंगे। नंबर बाईस, रात को सोने से पहले गैस सिलेंडर का रेगुलेटर बंद करके सोएँ, क्योंकि कई बार गैस लीक होने लगती है और सिलेंडर फट भी सकता है। नंबर तेईस, रात को सोने से पहले ब्रश या दातुन ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके दांत में कभी भी कीड़ा नहीं लगेगा और आपके दांत हमेशा सुरक्षित रहेंगे। नंबर चौबीस, जो महिलाएँ गर्म दूध के साथ जलेबी खाती हैं उनकी जवानी हमेशा बरकरार रहती है। नंबर पच्चीस, जो महिलाएँ गर्म दूध के साथ जलेबी खाती हैं उनका, उनकी जवानी बरकरार बनी रहती है। नंबर छब्बीस, जो औरतें अपने हाथों से कपड़े धोती हैं उन्हें डिप्रेशन यानी तनाव नहीं होता है। नंबर सत्ताईस, जो महिलाएँ गुरुवार के दिन घर में पोछा लगाती हैं उनके घर में लक्ष्मी का वास धीरे धीरे कम होने लगता है। नंबर अट्ठाईस, जो लोग घर में चिल्ला कर बोलते हैं उनका गला खराब हो सकता है। नंबर उनतीस, जो औरतें नरम और फूली रोटी खाती हैं उनके पेट और कमर की चर्बी नहीं बढ़ती है। नंबर तीस, वॉशरूम के अंदर ज़्यादा बोलने से बहरेपन की बीमारी हो सकती है। नंबर इकतीस, उबले चावल के पानी से सात दिन तक मुंह धो लो, चेहरे का रंग सांवला दूध जैसा सफ़ेद हो जाएगा और झुर्रियाँ और झाइयाँ भी दूर हो जाएंगी। नंबर बत्तीस, अगर पाँव में दर्द है तो अंगूठे पर सरसों के तेल की मालिश करें, दर्द तुरंत दूर हो जाएगा। नंबर तैंतीस, रोज़ाना चुकंदर खाने से पुराने से पुराने खांसी में चुटका छुटकारा मिलता है। नंबर चौंतीस, अगर आपको कमजोरी महसूस होने लगे तो दूध गर्म दूध में दो खजूर डालकर पीने से शरीर की ताकत मिलती है। नंबर पैंतीस, पुदीन पानी में पुदीना डालकर पी लिया जाए, आपके चेहरे पर झाइयाँ नहीं आएंगी। नंबर छत्तीस, काम करने से पहले सर पर बादाम का तेल लगा लेने से दिमाग में ताकत आ जाती है। नंबर छत्तीस, आँखों में चमक लाने के लिए सोते वक्त एक काली मिर्च काली किशमिश खा लिया करें। नंबर अड़तीस, रात के वक्त चार बादाम खाकर सोने से चेहरे की स्किन चमकदार और साफ रहती है। नंबर उनतालीस, कच्चे बादाम और अंडे की जर्दी बालों के लिए सबसे अच्छा कंडीशनर है। इससे बाल लंबे, घने और मुलायम होते हैं। नंबर चालीस, गाजर के जूस में शहद और नमक मिलाकर पीने से आँखों की कम हुई रोशनी लौट आती है। नंबर इकतालीस, ज़्यादा मिर्ची इस्तेमाल करने से इंसान की उम्र कम हो जाती है।
नंबर बयालीस, अगर आप वॉशरूम के अंदर ज़्यादा बोलते हैं तो आपको बहरेपन की बीमारी हो सकती है। नंबर तैंतालीस, अगर आपके गाल पिचके हैं तो गुलाब जल और ग्लिसरीन का घोल बनाकर गालों पर लगाने से गाल भरने लगते हैं। नंबर चौवालीस, हेल्थ हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि प्रतिदिन सुबह जल्दी उठने के अनेक फ़ायदे हैं। कई शोध अध्ययनों से पता चला है कि सुबह जल्दी उठने से पहले ही से बहुत सारी बीमारियाँ दूर होती हैं और शरीर सेहतमंद रहता है। अगर आप चाहती हैं कि आप लंबी उम्र तक स्वस्थ रहें तो रोज़ाना सुबह जल्दी उठने की आदत डालें। नंबर पैंतालीस, आहार विशेषज्ञों का कहना है कि यदि आप अपने को हमेशा फिट रखना चाहती हैं तो जंक और प्रोसेस्ड फ़ूड से दूर रहें, चाहे देखने में इनकी पैकिंग कितनी भी आकर्षण क्यों ना दिखाई दे। विशेषज्ञों के अनुसार जंक और प्रोसेस्ड फ्रूट में न केवल फैट होता है बल्कि इसमें नमक भी अधिक मात्रा में होता है। इसके अलावा इनमें मोटापा बढ़ाने वाले बहुत से अन्य तत्व भी मौजूद होते हैं। इनके अलावा कैफीन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन कम करें। नंबर छियालीस, खाना खाने के दौरान पानी न पिए। भोजन करने के साथ पानी पीने की आदत छोड़ दें। भोजन से तुरंत पहले या तुरंत बाद पानी की आदत सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। भोजन करने के करीब एक घंटा बाद पानी पिए, चाहे सर्दी का मौसम हो या अन्य कोई। प्रतिदिन सात आठ गिलास पानी अवश्य पिए। शरीर में पर्याप्त मात्रा में पानी रहना बहुत ज़रूरी है, इससे त्वचा में निखार भी आता है। नंबर सैंतालीस, अगर आप मोटापे से बचना चाहती हैं तो हर हाल में रात का खाना सोने से दो घंटा पहले ज़रूर कर लें। इसके साथ ही खाना खाने के कुछ देर टहलना भी बहुत ज़रूरी है। इससे भोजन आसानी से पच जाता है और शरीर को भोजन पचाने की अतिरिक्त मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। नंबर अड़तालीस, आपका भोजन जितना रंगीन होगा आप उतना ही स्वस्थ रहेंगे, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपका आपको कलर मिला हुआ भोजन करना है, बल्कि प्राकृतिक रंगों वाला भोजन करना है। विशेषज्ञों के अनुसार आपका आहार में हर प्रकार की खाद्य सामग्री शामिल होनी चाहिए, मसलन विभिन्न प्रकार की दालें, सभी प्रकार की सब्जियां, अलग अलग रंगों वाले फल जैसे अमरूद, पपीता, संतरा, केला, अंगूर आदि। इसके साथ ही डेयरी उत्पादकों को भी अपने आहार में प्रमुखता दें, शामिल करें। नंबर उनचास, सुबह और शाम को नियमित रूप से टहलना शुरू कर दें। इसके अलावा योगा या प्राणायाम भी करें। इनसे शरीर के अंदर ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा पहुंचती है, जो हमें स्वस्थ करने में मदद करती है। जहाँ जहाँ तक संभव हो सके थोड़ा सा शारीरिक श्रम भी करें। लिफ्ट और स्वचालित सीढ़ियों के स्थान पर सीढ़ियों का प्रयोग करें। Thanks for watching.